Hello everyone, welcome to my channel. This is Aman from Programming Talks. तो गाइज आज हम अपना पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे, that is introduction to algorithm. और गाइज इस वीडियो में हम इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट कवर करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज आज के इस वीडियो के ऑब्जेक्टिव्स होंगे what is algorithm, difference between algorithm and program and need of algorithm. तो गाइज अब हम समझते हैं what is algorithm. तो गाइज अगर हम Algorithm को एक बेसिक लेमन भाषा में समझें तो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए या टास्क को सॉल्व करने के लिए हम कुछ सेट ऑफ रूल्स या इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हैं और उन्हीं सेट ऑफ रूल्स और इंस्ट्रक्शन को हम Algorithm बोलते हैं। तो गाइज Algorithm की अगर हम थोड़ी सी टेक्निकल डेफिनेशन देखें तो वो ये रही आपके सामने। अब यहाँ पे गौर करने वाली बात ये है कि Algorithm किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम के लिए भी हो सकता है एंड क्लास ऑफ प्रॉब्लम्स के लिए भी हो सकता है। जैसे अगर आपको एक एग्जांपल दूं, मान लो एक Program लिखना है जो पूरे सॉफ्टवेयर को इम्प्लीमेंट कर देगा, लेकिन Program बहुत बड़ा होने वाला है। अब उस Program को प्रोग्रामर क्या करेंगे, मॉड्यूल्स में ब्रेक कर देंगे, फंक्शन में ब्रेक कर देंगे, मेथड्स अलग-अलग उसके लिए लिखेंगे। तो हर मेथड के लिए, हर फंक्शन के लिए हम एक अलग Algorithm डिफाइन कर सकते हैं। तो वही यहाँ कहने का मतलब है कि Algorithm किसी एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए भी हो सकता है और उस प्रॉब्लम के सब पार्ट के लिए भी हो सकता है। एंड गाइज अगर मैं आपको एक रियल लाइफ से रिलेटेड एक एग्जांपल दूं तो आपको Algorithm की फील अच्छे से आएगी। जैसे आपने देखा होगा कभी आपकी कॉलोनी या इंडस्ट्रियल एरिया जब भी कोई बिल्डिंग बनाई जाती है तो इंजीनियर सबसे पहले उसका ब्लूप्रिंट तैयार करते, मीन्स उसका मैप तैयार करते हैं, कौन सा कंपार्टमेंट कहाँ पर होगा, डायमेंशन क्या होगी, ये सारी चीज़ें उस ब्लूप्रिंट में उनकी मेंशन होती हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे है, एक Program के लिए जो Algorithm है वो उसका ब्लूप्रिंट है। अगर आप रिलेट कर पा रहे होंगे तो जो बिल्डिंग के लिए उसका मैप या ब्लूप्रिंट जो हमने बिल्डिंग का बनाया, तो वही सेम चीज़ यहाँ पे Algorithm कर रहा है Program के लिए। तो पहले हम Algorithm को लिखना बेस्ट मानते हैं बजाय डायरेक्ट Program लिखने को। तो गाइज अब हमें Algorithm लिखना है इस प्रॉब्लम के लिए, sum of two number input will be taken from users. अब जो इनपुट होगा वो यूजर्स एंटर करेगा और हमें उनका प्रिंट शो करवाना है स्क्रीन पे। अब इसके लिए हमें Algorithm लिखना है। तो गाइज Algorithm लिखने के लिए पहले दो, पहला जो स्टेप है वो आपको दिमाग में रखना है। कोई भी Algorithm स्टार्ट करने से पहले हमें उसका इनिशियलाइजेशन स्टेप और एंडिंग स्टेप दोनों मेंशन करना जरूरी है, क्योंकि कोई भी Algorithm इनफाइनाइट नहीं हो सकती, उसका फाइनाइट होना फिक्स है। तो जो पहला स्टेप होगा उसमें हम स्टार्ट या बिगिन लिखेंगे और जो एंडिंग स्टेप होगा उसमें स्टॉप या एंड लिखेंगे। तो अब हम Algorithm लिखेंगे इस Program के लिए।
तो जो पहला स्टेप हो गया वो तो हो गया स्टार्ट, एंड जो लास्ट स्टेप है वो हो गया हमारा स्टॉप। अब यहाँ पे आए एक्चुअल स्टेप्स। तो जो इसके बाद स्टार्ट के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा वहाँ पे हमें देखना है कि हमें कितने वेरिएबल रिक्वायर्ड होंगे इस Program के लिए। अब आप यहाँ पे ये देखिए, दो नंबर तो एंटर करेगा यूजर्स, तो उसके लिए हमें दो वेरिएबल चाहिए, और थर्ड वेरिएबल चाहिए, इन दोनों का सम स्टोर कराएंगे। तो यहाँ पे एक्चुअल में हमें थ्री वेरिएबल रिक्वायर्ड होंगे। तो जो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा उसमें हम उन वेरिएबल को डिक्लेयर करेंगे, ना कि डायरेक्ट यूज करने लगेंगे। तो जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें declaration of X Y and S. मैंने यहाँ पे एक्स वाई एंड एस लिए हैं, आप कुछ और भी ले सकते हैं। तो जो थर्ड स्टेप होगा उसमें हम एक्स एंड वाई की वैल्यू एंटर कराएंगे यूजर से, means read value of X and Y. And अब जो नेक्स्ट स्टेप होगा उसमें हम डायरेक्ट एक्स और वाई को ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद हम उसे एस में असाइन कर देंगे। तो ये तो हो गया हमारा फोर्थ स्टेप। अब जो फिफ्थ स्टेप बचा, अब हमारे पास सम की वैल्यू है, तो डायरेक्ट हमें अब उसे डिस्प्ले कराना है। डिस्प्ले लिखो या प्रिंट लिखो, मैटर नहीं कर रहा, जो आपको ठीक लगे वो आप यूज करो, प्रिंट एस। तो ये तो हो गया हमारा algorithm sum of two numbers का। अब जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हम देखेंगे वो होगा difference between algorithm and program. Guys अब यहाँ पर पहला जो डिफरेंस है वो Algorithm के लिए हमें डोमेन नॉलेज का होना ज़रूरी है और Program लिखने के लिए प्रोग्रामर होना ज़रूरी है। तो गाइज अगर मैं आपको यहाँ पर एक एग्जांपल दूँ तो उससे और अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। जैसे हमें कोई सॉफ्टवेयर बनाना है किसी हॉस्पिटल के लिए, तो अब उस सॉफ्टवेयर में क्या-क्या फीचर्स होंगे, क्या-क्या फंक्शनलिटी चाहिए, तो वो वहाँ का उस हॉस्पिटल का एडमिनिस्ट्रेशन हमें अच्छे से बता पाएगा और अच्छे से डिजाइन कर पाएगा कि उन्हें सॉफ्टवेयर किस तरह से चाहिए, कैसे उनके अकॉर्डिंग वो काम करेगा। तो ये सारा वो डोमेन नॉलेज वाले हमें अच्छे से बता पाएंगे और जो उसे इम्प्लीमेंट करेगा, उसका Program लिखेगा, उसके लिए हमें प्रोग्रामर होना ज़रूरी है। तो वही चीज़ है, जो वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन है उसके पास डोमेन नॉलेज का होना ज़रूरी है और उसे इम्प्लीमेंट करने के लिए प्रोग्रामर होना ज़रूरी है। तो ये तो हुआ पहला डिफरेंस। अब जो सेकंड डिफरेंस है वो है algorithm used at design time and program at implementation time. Means अगर आपको जरा सा भी आइडिया हो एस डी एल सी का, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल, तो वहाँ पर दो फेज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एक होता है डिजाइनिंग फेज और सेकंड होता है इम्प्लीमेंटेशन फेज। तो जो डिजाइनिंग फेज होता है वहाँ पर हम Algorithm को ही डिजाइन करते हैं और जो इम्प्लीमेंटेशन फेज होता है वहाँ पर हम एक्चुअल Program को लिख के इम्प्लीमेंट करते हैं। तो वही चीज़ है, Algorithm का यूज होता है डिजाइनिंग, डिजाइनिंग के टाइम पे और Program का यूज होता है इम्प्लीमेंटेशन टाइम पे। तो ये तो हुआ सेकंड डिफरेंस।
एंड थर्ड डिफरेंस जो है वो Algorithm को हम किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। जैसे अभी आपने देखा हमने नेचुरल लैंग्वेज में लिखा था जो पीछे सम ऑफ टू नंबर्स निकाला था। तो Algorithm किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं और Program लिखने के लिए programming लैंग्वेज का नॉलेज होना ज़रूरी है। अब जो फोर्थ डिफरेंस है वो है Algorithm की हम एनालिसिस करते हैं और Program की हम टेस्टिंग करते हैं। अब जो फिफ्थ डिफरेंस है वो तो आपको इजीली समझ में आ ही रहा होगा। Algorithm जो है वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इंडिपेंडेंट है एंड Program जो है वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर डिपेंडेंट है। मींस जैसे आपने कई सारे सॉफ्टवेयर देखे होंगे जो विंडो के लिए अवेलेबल हैं बट लिनक्स या ओएस के लिए नहीं है, तो वो सारे सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम डिपेंडेंट है। तो सिमिलरली Program हमेशा डिपेंड करता है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पे और Algorithm को इन दोनों से ही मतलब नहीं रहता। तो गाइस अब हम इस वीडियो का लास्ट टॉपिक देखते हैं, Need of Algorithm, Algorithm की ज़रूरत। अब जो पहला पॉइंट है वो gives an approach to solve the problem. अब गाइज मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा, जब हम इस चैप्टर को बेसिक लेवल पर समझ लेंगे तो हमारे पास एक क्लियर कट वे मिलेगा मैक्सिमम प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। Second point is to understand the basic theme of the problem. Means जब भी हम किसी प्रॉब्लम का Algorithm डिजाइन करते हैं तो डिजाइन करते टाइम पे हमें प्रॉब्लम का बेसिक थीम या बेसिक जो गोल है वो हमें अच्छे से समझ में आ जाता है कि हम प्रॉब्लम में अचीव क्या करना चाह रहे हैं। And third point is it can improve the efficiency existing technique. Means अब गाइज हमारे पास किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मल्टी वे हो सकते हैं, कई सारे तरीके हो सकते हैं। तो, तो गाइज इस चैप्टर में हम यही सीखेंगे कि किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कौन सा सॉल्यूशन बेस्ट है और एफिशिएंट है एंड कॉस्ट भी काफ़ी कम है। कॉस्ट का मतलब मेरा टाइम एंड स्पेस से है। And fourth point is we can learn the fundamental concept of designing the algorithm. अब ऑब्वियस सी बात है, जब हम Algorithm को डिजाइन करेंगे तो उसके पीछे जो बेसिक प्रिंसिपल है, फंडामेंटल जो कॉन्सेप्ट है डिजाइनिंग के, वो तो हम सीखेंगे इस चैप्टर में। एंड फिफ्थ पॉइंट इज, अब गाइज यहाँ पे Algorithm जैसे हमने किसी भी प्रॉब्लम का लिखा तो मान लो किसी डिजाइनर ने लिखा और कोई दूसरा डिजाइनर अगर उसे समझेगा तो उसे एक Algorithm से क्लियर कट आइडिया लग जाएगा कि प्रॉब्लम में क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगा एंड उसका डिस्क्रिप्शन क्या है, गोल क्या है प्रॉब्लम का, प्रॉब्लम अचीव क्या करना चाह रही, वो सारा Algorithm से अच्छे से पता चल जाता है। One of the most important concept of this chapter, complexity. तो गाइज इस चैप्टर में हम किसी भी प्रॉब्लम का टाइम एंड स्पेस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से हम उसकी कॉम्प्लेक्सिटी बता पाएंगे, डिफाइन कर पाएंगे कि कितना कॉस्टली ये Program हो सकता है with respect to input size. Okay, And last point is to measure the performance और behaviour of the function in all the cases. अब गाइज इस चैप्टर को पढ़ने के बाद हम किसी भी प्रॉब्लम का बेस्ट केस, एवरेज केस और वर्स्ट केस में परफॉर्मेंस बता पाएंगे और इन तीनों केस में हम उस प्रॉब्लम की कॉम्प्लेक्सिटी को भी पता कर पाएंगे इस चैप्टर को पढ़ने के बाद। तो गाइज ये सारी चीज़ें हुई जो हम इस टॉपिक में कवर करेंगे। ये कोर्स गाइज बड़ा हो सकता है लेकिन आपको इसमें क्वालिटी कंटेंट मिलेगा, ये आप मेरे पे बिलीव रखिए। अब गाइज आप लोगों को एटलीस्ट तीन काम करने हैं इनमें से, subscribe, like, comment and share. अब इन चार कामों में से आपको जो तीन अच्छे लगे वो आप कर दीजिए, क्योंकि आपको भी पता है स्लाइड बनाने में और वीडियो अपलोड करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। एक वीडियो 10 मिनट का एक वीडियो बनाने में मुझे कम से कम 2 से 3 दिन लगते हैं। मैंने आपको, अ, वीडियो फर्स्ट वीडियो में ही बताया था कि ये course beginner to professional level का होगा, तो मुझे उसी पॉइंट ऑफ व्यू से कई जगह 4-5 जगह कम से कम रिसर्च करनी होती है स्लाइड बनाने के लिए, और स्लाइड बनाने के बाद वीडियो बनाना, वीडियो बनाने के बाद एडिट करना, उसे एडिट करने के बाद डिस्क्रिप्शन, टाइटल, ये सारी चीज़ें बहुत हेडेक हो जाती है। फिर थंबनेल बनाना, तो इसमें इजीली 2 से 3 दिन कंज्यूम हो जाते हैं। तो गाइज आप मेरे मोटिवेशन के लिए, तो गाइज आप मेरे मोटिवेशन के लिए कम से कम 3 चीज़ें तो कर ही सकते हो यार। तो गाइज तब तक के लिए आप घर पे रहिए, अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you.